हेलो बच्चों, अब हम पढ़ेंगे आपका जो सेकंड चैप्टर है द मैप, उसमें से कलर के बारे में कि कलर्स क्या होते हैं। The art of making और drawing map is called cartography. जो पता है कि आर्ट होती है एक ड्राइंग बनाने की या फिर या मैप बनाने की, तो उसे हम बोलते हैं कार्टोग्राफी। जो कार्टोग्राफी यूज डिफरेंट कलर्स, मतलब अलग-अलग कलर्स इसमें यूज होते हैं आपके मैप्स में अलग-अलग चीज़ों को बताने के लिए। मैप फॉलो स्टैंडर्ड और कलर स्कीम, मतलब मैप क्या करता है, एक स्टैंडर्ड, सॉरी, स्टैंडर्ड कलर की स्कीम होती है उसको फॉलो करते हैं। जैसे कि देखो यहाँ पे वाटर बॉडीज लाइक, अगर हमें वाटर को दिखाना है मैप के अंदर, जैसे सी हो गया, ओशंस हो गए, रिवर्स हो गए, आपके पॉन्ड्स हो गए, लेक्स हो गए, are always shown in blue. आपको पता है ना, जो भी अगर आप मैप देख रहे हो कोई, उस मैप के अंदर अगर आपको ब्लू कलर दिखेगा तो इसका मतलब आपको लगेगा हाँ जी यहाँ पे, यहाँ पे सी होंगे या फिर ओशन होगा या फिर कोई रिवर वगैरह होगी, इसलिए यहाँ पे ब्लू कलर शो हो रहा है। वैसे ही लाइट ब्लू जो होता है वो किस में शो करता है, light blue shallow water and deep. और जो डार्क, अगर आपको डार्क कलर में दिखाई देगा जो कलर होता है जो ब्लू, उसको हम क्या बोलते हैं, डीप वाटर। जहाँ डार्क कलर का ब्लू होगा तो आपको दिखेगा अच्छा यहाँ पे काफी ज्यादा पानी है, इसीलिए यहाँ पे डार्क ब्लू कर रखा है। अब देखिए यहाँ पे plains of low land are shown in green. जो प्लेन्स वगैरह होते हैं वहाँ पे ग्रीन कलर शो कर, ग्रीन क्यों करेंगे, ग्रास वगैरह लैंड है, धरती है वो, इसीलिए वहाँ पे ग्रीन शो करेंगे। अब आता है highland and mountains are shown in orange and brown. जो हाईलैंड ऊपर होते हैं, माउंटेन्स वगैरह होते हैं, जो पहाड़ वगैरह होते हैं, उन पे ऑरेंज कलर या ब्राउन कलर यूज करते हैं। ऑरेंज शो प्लेट्यू, ऑरेंज होते हैं जो प्लेटू, प्लेट्यूज जो होते हैं वो इस तरह के ऊपर ऊपर होते हैं, ऐसे ऊपर हो गया फिर नीचे हो गया, ये प्लेट्यूज होते हैं आपके, ऐसे ऊपर फिर नीचे ऐसे करके, ऐसे ये प्लेट्यूज वगैरह होते हैं। Dark brown colour shown highly mountain and hill, जो डार्क ब्राउन होगा वो किस में शो करेगा, माउंटेन्स एंड हील, जो पहाड़ वगैरह आपके जो होते हैं उन पे शो करेगा। ठीक है, तो ये तो होता कलर्स का आपका टॉपिक कि जो मैप में कलर्स कैसे करते हैं। अब मैं आपको एक मैप भी सेंड करूंगी, उस मैप को आप देखना और उस मैप में कलर्स आपको दिए गए हैं, तो इससे आपको इजीली समझ आ जाएगा कि हम कैसे यूज करते हैं कलर्स को मैप में, ताकि आपको इजीली समझ में आ जाएगा। अभी आपकी छोटी क्लास है, थोड़ा समझना मुश्किल होगा, पर ट्राई करना, आपको समझ में आ जाएगा। तो आप जब उस मैप को करेंगे, उसको ड्रॉ भी करेंगे, कलर भी करेंगे, ठीक है, और तब आपको इजीली समझ आएगा कि मैप में हम कलर कैसे यूज करते हैं। एकदम नीट एंड क्लीन आप ड्रॉ करेंगे अच्छे से, ओके।